Hello student, example number 17। आप प्लीज चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, जो कि मुझे रियली एक अच्छा काम करने के लिए मोटिवेट कर रही है। तो एग्जाम्पल नंबर 17 से अब हम यहाँ पे जो क्वेश्चन अब हमारे आने वाले हैं 17 आगे जो चार पांच एग्जाम्पल है उसमें आएगा integration by part method. By part method यानी कि integration में आपके दो प्रोडक्ट होंगे, जो दो फंक्शन होंगे जो प्रोडक्ट फॉर्म में यहाँ पर होंगे। एक फंक्शन को हम यू ले लेते हैं, एक यहाँ पे वी ले लेते हैं। तो u into we का डिफ्रेंशिएशन तो हमें आता है, लेकिन integration कैसे करना होता है तो मैं यहाँ पे उसका फॉर्मूला पहले लिख लेती हूँ। तो f मतलब है फर्स्ट, s मतलब है सेकंड। अब आप कैसे डिसाइड करोगे कि कौन सा फर्स्ट है कौन सा सेकंड है, तो I late से I L A T E, तो ये इनवर्स लॉग, अरिथमिक, ट्रिग्नोमेट्री और ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन, तो इस ऑर्डर में आपको यहाँ पे रखना है। तो ये x क्या है आपका एल्जेब्रिक है और cos x क्या है ट्रिग्नोमेट्रिक है। तो a पहले कौन आ रहा है एल्जेब्रिक, तो इसका मतलब ये फर्स्ट फंक्शन होगा, ये आपका सेकंड फंक्शन होगा। ये तो आप इससे आइडिया लगा लोगे। अब फर्स्ट सेकंड का कैसे इंटीग्रेट करना है, तो सबसे पहले फर्स्ट को एज इट इज रखना है, सेकंड का integration करना है, फिर आपने एज इट इज रख लो। देखो एफ एस है तो एफ एस ही रहेगा, बीच में दोनों के integration लग गया। अब आप सेम वापस एज इट इज रख लो, जिसको नहीं याद होता है वो एज इट इज यहाँ पे लिख दो। लिख दिया, बीच में आप यहाँ पे लगाओ माइनस का साइन, एक आप लगाओ यहाँ integration का साइन, यहाँ डब्बा बना लो और एक डीएक्स लगा लो। भाई आपने एक integration एक्स्ट्रा लगाया है तो डीएक्स भी तो लगेगा, किसी न किसी के रेस्पेक्ट में तो हम करेंगे। तो ये हमने एज इट इज लिखा है, इसके बाद हमने कुछ नहीं किया, एक integration लगाया है तो डीएक्स भी लगेगा। तो ये हमारा फॉर्मूला होता है। अब फर्स्ट सेकंड कैसे देखना था वो भी हमने यहाँ पे देख लिया। तो फर्स्ट फंक्शन यहाँ पे हमारा एक्स हो गया और सेकंड फंक्शन जो है वो हमारा यहाँ पर कॉस एक्स हो गया। चलो वैल्यू पुट कर लेते हैं। तो integration of x cos x dx हो गया। First function integration of second function, इस तरीके से। अगेन सेम लिख लो, first function integration of second function. अच्छा एक चीज और रह गई ना यहाँ पे, यहाँ डी बाई डी integration किया तो यहाँ डी बाई डी एक्स भी आएगा, यहाँ पे डी बाई डी एक्स भी आएगा। सेम लिखा x integration of cos x d x हो गया। तो अब आपको माइनस लगाना है, एक integration लगाना है, एक डी बाई डी एक्स लगाना है। तो ये integration लगाया है तो इसका डी एक्स भी यहाँ पर लगेगा। ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला है। अब बस इसको सॉल्व करो। एक एक्स हो गया, integration ऑफ कॉस एक्स क्या होता है तो साइन एक्स होता है, फिर minus integration as it is, d by d x of x क्या होता है तो वन होता है, integration ऑफ कॉस एक्स क्या होता है तो साइन एक्स होता है। ठीक है, और एक डी एक्स भी, अभी एक integration और बच रहा है। तो ये आपका हो गया x sine x minus integration one into sine x क्या हो गया साइन एक्स डी एक्स। तो integration ऑफ साइन एक्स क्या होता है माइनस का कॉस एक्स होता है, x sine x minus minus का कॉस एक्स प्लस आपका सी हो गया। तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है, तो x sine x plus cos x plus आपका c, this is your final answer. ठीक है, तो ये आपको फॉर्मूला कैसे याद करना है वो भी आपको बता दिया, और कैसे सोल्यूशन है वो भी मैंने बता दिया। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन भी सिंपल है, तो वो भी इसी के साथ का देख लेते हैं। integration ऑफ लॉग एक्स। अब आप कहोगे मैम ये तो एक ही फंक्शन है, एक ही फंक्शन है ना यहाँ पे, तो इसको इसमें कैसे पता चलेगा कि हम इसी मेथड से करें? तो देखो कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जहां आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो जो अब हम ये बाय पार्ट मेथड कर रहे हैं, तो आप याद रखो कि integration ऑफ लॉग एक्स में हम यही मेथड अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास कोई फंक्शन नहीं है एक और, तो हम इसके साथ में वन लिख लेते हैं। वन यानी कि आप समझ लो कि एक्स पावर जीरो को मान लो या तो, ठीक है, एक्स पावर जीरो वन होता है ना, तो ये एल्जेब्रिक हो जाएगा। तो वही I L A T E, तो इनवर्स लॉग, लॉग आपका पहले आ रहा है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, लॉग को फर्स्ट फंक्शन मांगे, तो इसको हमने फर्स्ट मांगा, और ये एल्जेब्रिक, एल्जेब्रिक आपका एक्स पावर जीरो की तरफ देख रहे हैं, तो ये आपका सेकंड हो गया। चलो अब आप इंटीग्रेट करो फर्स्ट फंक्शन, तो लॉग एक्स हो गया, integration ऑफ सेकंड फंक्शन यानी वन डॉट डी एक्स हो गया, फिर minus integration d by d x लगा दो और ये पूरा का पूरा एज इट इज लिख लो, log x integration of one dot d x, क्योंकि हमने बाहर integration लगाया तो इसका डी एक्स यहाँ पे लग गया। अब करो, ये आपका लॉग एक्स हो गया और ये integration ऑफ डी एक्स क्या होता है, तो एक्स हो जाता है, ठीक है। फिर अब आपका यहाँ पे कितना रह गया, minus d by d x of log x, तो d by d x of log x one upon x होता है, integration ऑफ डी एक्स तो एक्स हो जाता है, तो ये हमने कर दिया और ये डी एक्स हो गया, तो एक्स से एक्स आपका हो गया cancel, x log x minus integration of d x हो गया, तो integration ऑफ डी एक्स आपका फिर से क्या हो जाएगा, एक्स, तो ये आपका log x minus x plus आपका सी, ये this is your final answer. तो कुछ नहीं, सॉल्यूशन के अंदर ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर exam में आपको रैंडम ये क्वेश्चन दे दे तो आप इतने मेथड आपके पास है कि आप समझ ही नहीं पाओगे कि इसमें कौन सा मेथड अप्लाई करना है। तो ये एक क्वेश्चन जो है जिसमें कहीं पर भी अगर कुछ याद रखने की चीज़ है तो एक नोटबुक में उनको अलग से लिखते जाओ, ताकि दस क्वेश्चन भी अगर बनते हैं कि ये भाई इसमें ये चीज़ हमको ध्यान में रखनी है, तो उन्हीं दस क्वेश्चन पे आपका ध्यान जाएगा। अदरवाइज आप रैंडम उसको छोड़ दोगे तो फिर आपसे नहीं होगा। तो आपको सेग्रीगेट तो करना पड़ेगा कि कहाँ पे क्या चीज़ है जिसमें कुछ लॉजिक अलग बन रहा है, कि इसमें बाई पार्ट मेथड लग रहा है, वो ध्यान रखना है, ध्यान रखना है तो उसको आप अलग कर दो। नाइनटीन, ये भी सिंपल क्वेश्चन है, यही कर दें। इंटीग्रेट करना है एक्स ई की पावर एक्स का, एक्स एल्जेब्रिक फंक्शन है, इस क्यू में ये पहले आ रहा है तो ये आपका फर्स्ट फंक्शन हो गया, एक्सपोनेंशियल फंक्शन क्यू में बाद में आ रहा है तो ये आपका सेकंड फंक्शन हो गया, ठीक है। अब वही आप करो, first function integration of second function minus integration d by d x, और एज इट इज आप यहाँ पे जो हमने पहले लिखा है वो लिख दो, dx, लेकिन हमने integration लगाया उसका dx यहाँ आ रहा। चलो अब x integration of e power x, e power x ही होता है, फिर माइनस, फिर integration d by d x of x क्या होता है तो वन होता है, integration of e power x, e power x ही होता है, और अब आपका एक बार और इंटीग्रेट करना रहेगा तो ये आपका x ई पावर एक्स हो गया minus integration of e power x d x हो गया। Integration of e power x क्या होता है तो ई पावर एक्स ही होता है, तो ये आपका इसका आंसर हो गया। तो इनमें तो कुछ याद रखने का था नहीं, यहाँ पे तो आपको बाई पार्ट में सामने दिख रहा है एक फंक्शन है, दूसरा है सिर्फ लॉग वाले में आपके पास नहीं। तो I hope आपको तीनों क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए। तो प्लीज चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.